जी अबू नया जौब कैसा चल रहा है बेटा अबू पहला हफता तो काफी अच्छा रहा पड़िया तो फिर अब अबू रिटार्मेंट प्लानिंग के बारे में भी सोच लो अबू रिटार्मेंट प्लानिंग अबू ये NPS क्या है? NPS मतलब National Pension System. रुको मैं तुम्हें अभी वाटसेप पर वीडियो सेंड करता हूँ, ओके? भारत सरकार के पयादत वाला NPS एक Contributory Pension System है. भारत के हर शेहरी जिसकी उम्र 18-65 साल के तर्मियान है और जो KYC norms मुकमल करता है, इस मनसूबे से इस्तिफादा कर सकता है. NPS के साथ अभी से बचत. इक्विटी, बॉंद्स, गवर्मेंट सेक्यूरिटीज, कहीं भी? Pension Fund पसंद ना आए या इन्वेस्टमेंट बदलना हो तो? उसकी पूरी रियायत है. साल में आप एक बार बीएफ और दो बार इन्वेस्टमेंट चोईस बदर भी सकते हैं. NPS में पैसा विट्रॉक करते वक्त उसका 40 फीसद टैक्स फ्री होगा. और साथ ही एन्वेटी परचेस कर भी कोई टैक्स नहीं लगेगा. अच्छा वकार भाई, अगर एमर्जेंसी में अचानक पैसों की ज़रुत पड़ी तो? इसकी सहूलत है ना, देखो, तीन साल के बार आप तीन मर्तभा अपने ताबून का 25 फीसद यानि के 25 फीसद पैसा बाहर निकाल सकते हैं. मैंने खुद पहली मरतवा अपनी अम्मी के इलाज के लिए पैसा निकाल और दूसरी मरतवा अपनी बेटी के निखा के लिए पैसा निकाल और दीसरी मरतवा इंशानला शायद अपना घर बनाने के लिए मैंने अब भी एहलिया को भी नॉमिनी बनाए ताके मेरे बाद उसको इसका फाइदा मिल सके तू बेटा क्या फैसला किया? अबू सोच रहा था कि अपलाई करी ही देता हूँ बेटा, दस साल के बाद इन्वेस्ट करने के बजाए अगर आज इन्वेस्ट करोगे न तो तीन कुना ज्यादा रिटर्न मिलेगा बेटा, उम्र के इस मरहले में जहां आज मैं हूँ वहां कभी तुम होगे तब ये छोटा सा कदम तुम्हारे और तुम्हारे कुम्बे के लिए बहुत काम आएगा जैसे के आज मेरे और मेरे कुम्बे के लिए काम आ रहा है जी अब्बू चलिए वकार भई आज ही एन्पीएस के लिए अपलाई करता हूँ एन्पीएसट्रस्ट.org पर आज ही लॉग इन करें और पेंशन केलकुलेटर के जरीए हर तरह के फंस मैनेजर और इन्वेस्ट्मेंट चॉइसस के हिसाब से रिटर्स कैलकुलेट करें एन्पीएस के जरीए बनाएं एक महफूस कर